नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का उत्तरप्रदेश लोकसेवा आयोग द्वारा आयोजित खंड सिच्छा दिकारी यानि बीयो परिच्छा 2019 के लिए हम लोग मौडल पेपर को सॉल्व कर रहे थे उसी कड़ी में हम लोग सामान अध्यन के कुछ और प्रस्द जो बहुत ही महत्पूर है एक्जाम की देश्टी से उनको इस सिरीज में सॉल्व करेंगे और उनका संपूर हल ब्याख्या के साथ में जिससे की उससे संबंदित जो टॉपिक है वो भी आपका किलियर होता रहे इस वीडियो में देखेंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि हम लोगों ने जो टेस्टरी लांच की थी उसमें आप अभी भी एड्मिशन ले सकते हैं खंड सिच्छा अरिकारी परिच्छा 2019 के लिए एक ये बहतरीन विकल्फ है आपके पास जो है जिसमें आप कम समय में पूरे स्लेवर्स को कवर कर सकते हैं दस फुल टेस्ट प्लस एक जो है डेमो टेस्ट यानि इस तरह से ग्यारा फुल टेस्ट और चार करन्ट अफेर्स के फुल टेस्ट जो है आपको जो है इसमें प्रुवाइड किये जाएंगे इन टेस्ट में केवल question answer ही नहीं बलकि उसकी संपूर ब्याख्या भी दी गई है जिसको आप जो है वीडियो में आगे देखेंगे किस प्रकार से हर प्रस्ण को पूरी तरह से describe कर दिया गया है जिससे questions related कोई भी उस topic से सम्मन्दित प्रस्ण आता है तो आप उसको easily solve कर सकत हैं साथ ही वीडियो के माध्यम से हम लगातार जो है आपको इस परिछा की तयारी channel पर करवा रहे हैं इसलिए अगर आप test को join करना चाहते हैं तो आप ये दिये गए number पर 9506742546 पर जो है contact कर सकते हैं या तो whatsapp के माध्यम से या सीधे call करकर जानकारी ले सकते हैं test की quality कैसी है content कैसा है ये सभी चीजे जानने के लिए आप जो है हमारे जो free demo PDF है उसको जरूर डाउनलोड करें उसका link इस वीडियो के description box में भी दिया हुआ है साथ ही आप जो है decode exam का app भी डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से उसमें login करके प्राप्त कर सकते हैं और साथ online test भी दे सकते हैं जो ये test design किया गया है इसमें सबसे बड़ा फायदा ये है कि bilingual test है यानि question और answer ये दोनों ही जो है दोनों ही language में एक साथ आपको दिखेंगे आप online test भी दे पाएंगे साथ ही में जो है इसकी संपूर हल वाली PDF को भी download कर सकेंगे तो इसके बारे में अधि उतियक प्रदूसक यानि एक secondary pollutant नहीं है तो secondary pollutant और primary pollutant क्या होते हैं ये भी हम आगे discuss करने जा रहे हैं तो इसमें से sulfur dioxide यानि SO2 जो है ये एक secondary pollutant नहीं है sulfur dioxide क्या है एक ये primary pollutant है यानि प्राथमिक प्रदूसक है ऐसे प्रदूसक जो प्राथमिक प्रदूसक तथा साधारण वातावरणी पदार्थों की क्रिया के फलसुरूप बनते हैं उन्हीं को हम secondary pollutant या दुतियक प्रदूसक के नाम से जाते हैं ये से PAN यानि पैन उसके ब उस सरजन वाई मंडल में सीधा सुरोच से होता है यानि वो किसी अन पलूटेंट से मिलकर ना बनके वो सीधे सीधे जो है वाई मंडल में उस सरजित होते हैं जैसे carbon dioxide हो गया methane, benzene, sulfur dioxide, nitrogen के आकसाइड और particulate matter ये सभी जो है इसके example हैं जो exam के दिश्च से बहुत important हैं अब द intermediate या secondary producer कहते हैं वे प्रदूसक जो प्राथमिक प्रदूसक और घटक परियावरान जो पहले से ही वाता मरण में मौझूद हैं के बीच रासायनिक प्रतकरिया से बनते हैं जैसे धुंद, ozone, sulfur dioxide, nitrogen के आकसाइड ये सभी secondary pollutant या intermediate pollutant कहलाते हैं अब एक एक करके सारे pollutant और उन से पहले हम देखते हैं sulfur dioxide या SO2 ये जो है जो है जोला मुखियों द्वारा और कई अध्यों की प्रक्रियाओं द्वारा उत्पादित होती है, sulfur dioxide कोयला और petroleum के दहन पर भी उत्पादित होता है, nitrogen dioxide की उपस्तिती में sulfur dioxide sulfuric acid के रूप में बन जाता है, यानि sulfuric acid में convert हो जाता ह जो की acid rain यानि अमल वर्षा के लिए भी एक कारक होता है, तो acid rain के बारे में भी कई exam में पूछा जाता है, अब हम बात करते हैं nitrogen dioxide यानि NO2 की, तो उच्च तापमान के दहन और बिजली के निर्वहन से गरज के दोरान के कारण विउत्पादित होता है, ये सहरों के उपर ए और परेसान करने वाली गैसे ये इधन के अधूरे दहन के कारण यानि incomplete combustion के कारण जैसे प्राकरति गैस, कोईला या लकडी से उत्पादित होता है, कारवन मोनो आकसाइड का प्रमुक उत्पादन वाहनों से निकलने वाले धूएं से भी होता है, तो ये कभी कभी पूछ क्या जाता है कि इसका जो है सबसे मेजर सोर्स क्या है, मीथेन की बात करते हैं, CH4 बहुत ही प्रभावी ग्रीन हाउस गैस है, जो कि इस तर पर ग्लोबल वार्मिंग के लिए योगदान प्रदान करती है, कडिका तत्तो या पर्टिकुलेट मेटर जिसको PM भी कहते हैं सोर् मुद्र इस्प्रे से उत्पन होते हैं, एरोसॉल जो है वानो, बिजली सयंत्र और कई और द्योगिक प्रक्रियाओं में फॉसिल फ्यूल यानि जिवास मीधन के जलने से उत्पानित होते हैं, हावा में महीन कड़ों का उचा इस तर मानो स्वास्त के लिए खतरा होता है, अब इसी कड़ी में यानि प्राइमरी प्लूटेंट्स में ही क्लोरो फ्लोरो कार्बन्स याई सी अपसीज, तो हवा में एर कंडिशनर, रेफ्रिजरेटर, एरोसॉल, इस्प्रे आरिसे पन होना लिए गैस होती है, हावा में पहुँचने के बाद क्लोरो फ्लोरो कार्बन जो है समताफ मंदल पर, यानि इस्ट्रेटो больш प्लacements में पहुँचाती है, जहां यह अनि गैसों के साथ मिल जाती है और ओजोन परद को नुकसान पहुचाती है, तो ओजोन परद को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुचाती है, सीअपसीज, इसके लावा अल्टरा वालेट किरणे जिसको हम पैराबैगनी प्रकास कहते हैं प्रतिवीर प्रपाउसती हैं और विभिन बिमारियों जैसे त्वचा के कैंसर इत्यारी का काराण बनती है साधी पौधों को भी नुकसान पहुचाती हैं आमोनिया क्रसी प्रक्रियाओं में उत्पन होती हैं आमोनिया नाइ विविक्त या कण गैसी प्रात्मिक प्रदूसर्ण और फोटो कोईमिकल स्मॉग या धुंद में योगों से उतपादित होते हैं सामान तोर पर धुंद किसी छेतर में कोईला जलने के कारण हुए धुंद और सल्फर डायकसाइट के मिश्रण से उतपन होता है तो यहाँ पर यह चीज इंपॉर्टेंट है कि जो कोईले जलने से धुँआ उतपन होता है और सल्फर डायकसाइट इनको मिलने से जो एकपन होता है आधुनिक धुंद या यूं कहें कि मौजूदा समय में धुंद वाहनों और अध्योगी को सर्जन जो की सूरज से के निकलने वाली पर जो है मेजर सेकेंडरी पॉलुटेंट कौन सा है पर एसिटाइल नाइट्रेड जिसको हम पैन कहते हैं साट में तो फोटो केमकल स्मॉग में यह मौजूद है यह उसमा इकाई के रूप में आइस्थिर और और पराक्सी इथानाइल कड़ा और नाइट्रोजन डायकसाइट गैस में विखंडित होती है जब इथिनाल को वानों के इधन के रूप में प्रियोग किया जाता है तो इसका गठन हानिकारक हो जाता है परिणाम सुरूप एस्टलडिहाइट के उस सरजने बरस्दी होती है जो वातरा हमने पतकरिया करके धुन दिया स्मॉग जो है बनाती एसी ड्रेन के बारे में प्राया कोश्चन पुछे जाते हैं तो एसी ड्रेन या आमल वर्षा क्या है ये ये जो है वायू प्रोडूशन का परिणाम होती है जब किसी भी तरह का इधन जलता है और विभिन अनरसायनों का उत्पादन होता है तो आग से निकलने वाला धुआ या कार से निकलने वाला धुआ न केवल गहरे सलेटी करणों से बने होते हैं बलकि उनमें कुछ अद्रस गैसों का भी समावेस होता है जो कि वातावरण के लिए ज़्यादा हनिकारक होती हैं इनमें से कुछ गैसे जैसे कि नाइट्रोजन आकसाइड और सल्फर अमल वर्सा बर्फ धुंद और सूखी धूल के रूप में भी ले सकती है अमल वर्सा का मिट्टी पर पेड़ पर इमारतों पर और पानी पर गंभीर प्रभाव पड़ता है अगला प्रसंदेखने हैं प्रत्वी अंतरिच सीमा की जानकारी प्राप्त करने के लिए किस के द प्रत्वारा आइनोस्फेरिक कनेक्शन यानि आइकॉन एक्सो प्लोर सेटलाइट को फ्रोड़ा टट के पास से एक बीमान से लांच किया गया था ये सेटलाइट प्रत्वी के उपर वातावरण का अध्यन करेगा साथी यह अभी पता लगाएगा कि कहां पर अंतरिच गती तापमान आइनो की गती आदी को मापने का काम करेंगे अब हम साइन से जुड़े कुछ जो है लेटेस्ट जो घटना करम है यानि जिसको हम कह सकते हैं कि साइन्स एंट टेकनोलोजी से रिलेटेट करन्ट अफेर्स हैं उसको हम यहां पर देखते हैं तो सबसे पहले ब के इंसासित प्रेशों में इसके लिए अलर्ड जारी किया गया था अब एक यहां पर इंपोर्टेंट फैक्ट यह है कि इस चक्रवात का नामकरण पाकिस्तान के द्वारा किया जाता है क्योंकि लगातार जो है एसियन कंट्रीज के द्वारा जो है क्रमबद तरीके से चक् क्लाइमेट इमर्जेंसी की घोष्णा ये नॉम्बर 2019 में विश्ट के 153 देशों के लगबग 11,000 बैज्ञानिकों ने क्लाइमेट इमर्जेंसी की घोष्णा की बायो साइंस नामक जो है पत्रिका में छपे लेक में 11,258 बैज्ञानिकों में से 69 भारती बैज्ञानिकों की अधार्पी की है ये घोशना उर्जा उपयोग सतह के तापमान जनसंख्या की ब्रद्धी भूमी समासोधन वनों की कटाई धुरूवी वर्प कद्र बिमान प्रजिनन दर इत्यारी के बैग्यानिक बिशलेशन पर अधारित हैं जो पर्यावरण को लगातार छती पहुचा र मकडी की नई प्रजातियां एसिया की कुद मकडी यानि एसियन जंपंग स्पाइडर के वन्स इंडो मरेंगो और मरेंगो वन्स के अंतरगत आती हैं अब यहाँ पर विसेश बात क्या है जो चर्चा में है कि एक मकडी का बैग्यानिक नाम मसूर क्रिकेटर सचिन तेंदु और दूसरी मकडी का नाम बैग्यानिक नाम जो है केरल के एक संत हैं कुरियो स्कोर इलियास चावरा इनके नाम पर जो है इंडो मरेंगो चावरा पटेरा जो है यह रखा गया है अगला देखते हम अंतरिछ पुरुद्यों की सेल की स्थापना तो एक नॉम्बर 2019 को IIT दिल और इसरो के सहयोग से अंतरिछ पुरुद्यों की सेल यानि STC का गठन का निर्णय लिया गया है अगला महत्पोर अपडेट क्या है डिकोर्ड आप बिग बैंक ठियोरी एक नॉम्बर 2019 को अमेरिकी पत्रका साइंस जन्रल में ब्रम्हान के निर्मार से संबंदित बिग बै मोधन के तरीकों की खोज करते हुए बिग बैंक प्रकार के बिसफोट कराने के तरीके का पता लगाया है मेडक की नई प्रयाती की खोज की गई ही जिसका नाम ही बहुत इंपोर्टेंट है पॉलिपेडेटर्स बंगलेंसिस यहाँ पर बंगाल सब्द जुड़ा हुआ है यानि इसका संबन बंगाल से है तो चार नॉम्बर 2019 को एंफीबियंस की खोज करने आली टीम ने पस्चिम मंगाल के दो स्थानों पर मेडकों की नई प्रयाती जिसका नाम पॉलिपेडर्स बेंगलेंसिस रखा गया है इसकी खोज की गई है पस्चिम मंगाल के उत्तरी 24 प और इसका नाम है इसकी पीट पर छे से नौ गहरे भूरे दबों के कारण दिया जाता है आईसी जी एस एनी बेसेंट ये क्या है ये नौमबर 2019 में गाडन रिप सिल्बिडर्स और इंगिनेर्स ने फॉस्ट पेट्रोल वैसल यानि एफपीवी आईसी जी एस एनी बेसेंट को भारती तटरच्छक बल को सौपा ये भारती तटरच्छक बल को दिये जाने वाली पाच गस्ती पोतों के करम में दूसरा है अलजाइमर्स की दवा एक नई खोजी गई है जिसको नाम दिया गया है जी वी नाइन सेवेंटी वन तो मस्तिक से सम्मंदित बीमारी अलजाइमर्स के उपचार है तो चीन की एक दवा निर्वाता कमपनी ने इसका नाम जी वी नाइन सेवेंटी वन रखा है ये भूरे रंग के सैवाल से निकाली गई है यानि ब्राउन एलगी से इसका एक्स्टेक्शन किया गया है ये दवा अलजाइमर्स के लिए दुनिया की पहली बहुल अच्छी करण यानि मल्टी टार्गेटेड और कार्वोहाइडरेट आर्थारित दवा है ब्रामोस मिसाइल का भी हाली में अंडमान निकोबार दीब समियू के त्रॉक दीब पर सफल परिछण किया गया है मिसाइ इसका विकास किस ने किया है तो इसका विकास भारत के DRDO और रूस के NPO मसीनो ट्रोनिया नामक जो है वहाँ की कमपनी है इसके संयुक तुपकरम ब्रामोस एयर स्पेस द्वारा किया गया है ग्यारवा परमाडू उर्जा सम्मेलन जो 2019 में आजित हुआ ये होटल ली माडियन नई दिल्ली में संपन हुआ तो इस थान यहाँ पर बहुत important है कि ग्यारवा परमाडू उर्जा सम्मेलन कहां पर आजित हुआ तो आपका उत्तर होगा नई दिल्ली इस सम्मेलन का जो थीम था हो क्या था परमाडू उर्जा का अर्थसास्थ सुरच्छित और किफायती पुर्द्योग्यों की दिशा में नमाचार इंग्लिस में इकनॉमिक्स आफ निकुलियर पावर इन्नोवेशन स्टुवर्ड सेफर और कॉस्ट इफेक्टिव टेकनॉलजी इसका आयोजन इंडिया इनर्जी फोरम के द्वारा किया गया नई एंटिबाटिक खोजी गई है जिसको नाम दिया गया है फेजोलिसिन तो अक्टूबर 2019 म एक एंतराश्टी दल ने मैक्सिको के जंगलों में एक नए एंटिबाटिक ही खोज की है इस नए एंटिबाटिक को फेजोलेसिन नाम दिया गया है ये मैक्सिको के ऊश्न कटबंधी जंगलों में पाय जाने अली मिट्टी में उपस्थित जिवाणों के द्वारा निर्मि सा बन गया है सनी यही सबसे ज़्यादा जरूरी है तो अंतराष्टी खगोली संग के माइनर प्लेनेट सेंटर दरा सनी के 20 नए उपग्रहों की खोच की गई है इस नए खोच के साथ ही अब जिंग प्लेनेट यानि सनी के कुल उपग्रहों की संख्या 82 हो गई है तो आप कतने हो गए है 82 यह आपको या रखना है इस प्रकार सनी सौर प्राणाली का ऐसा ग्रह बन गया है जिसके ग्यात प्राकरतिक उपग्रहों की संख्या सरवाधिक है अब सनी ग्रह से पूर्व जो है जुपिटर यानि ब्रिस्पत के सबसे जादा 79 उपग्रह थे लेकिन अब जो है सनी के 82 हो गए इसलिए जो है सनी सरवाधिक ग्यात प्राकृति उपग्रहों वाला ग्रह बन गया है मोबाइल अप्लिकेशन लांच किया गया है जिसका नाम है मेगदूत प्रत्वी विज्ञानों करसी मंत्राले ने एक मोबाइल अप्लिकेशन लांच किया है इस मोबाइल अप्लिकेशन का नाम मेगदूत है यह अप्लिकेशन भारती मौसम विज्ञान यनि आइमो भारती अगला प्रसन देखते हैं केंद्री ये बागवानी संस्थान यानि Central Horticulture Institute कहां पर इस्थित है तो केंद्री बागवानी संस्थान नागा लेंड में इस्थित है और नागा लेंड में भी अगर पूछा जाए तो ये मेजी फेमा वहां का एक फेमस प्लेस है वहां पर इस्थ अपना एक इकरत बागवानी विकास मिसन के तहट की गई थी अब भारत में बहुत सारे केंदरी सोच संस्थान है जिनकी बार बार एक्जाम में रिपिटेशन होता है उनका इस थान पूछा जाता है तो हम एक एक करके सारे महत्पूर संस्थानों को देखेंगे सबसे पहले भारती क्रसी अंसंधान संस्थान यह कहां पर है नई दिल्ली में है भारती क्रसी सांक की अंसंधान संस्थान यह भी नई दिल्ली में है राश्टी ये जैव प्रोध्यों की अंसंधान संस्थान नई दिल्ली राश्टी समन्वित कीट प्रबंधन केंद्र नई दिल्ली राश्टी करसी अर्षास्त और नीट अंसंधान के नई दिल्ली तो ये नई दिल्ली के पांचे महतपूर संस्थान हो गए आगे देखने हैं, राश्टी ये डेरी अंसंधान संस्थान करनाल में है, पूछा जा चुका है कई बार, केंदरी ये मुर्दा लवनता अंसंधान संस्थान ये भी करनाल में है, राश्टी याक अंसंधान संस्थान ये वेश्ट केमंग में है, केंदरी मात्सिकी सिछा संस् बिवेका नंद परत्ती किरसी अंसंधान संस्थान अलमोडा में है भारती दलहन अंसंधान संस्थान कहाँ पर है कानपूर में है जो कि कई बार पूछा गया है यूपी स्पेसल में आप यहाँ पर यूपी के कुछ और महत्पूर संस्थान देखते हैं भारती गन्ना अंसंधान ये लखनव में है, केंदरी उपोष्ण बागवानी संस्थान ये लखनव में है, केंदरी तमबाकू अंसंधान संस्थान राजा मुंदरी में है, राष्टी नीबु वर्गी अंसंधान केंद नागपुर में है, केंदरी ये कपास संस्थान ये भी पूछा जा चुका है कई बार, राष्टी क्रसी वानकी अंसंधान संस्थान ये भी जासी में है, भारती बागवानी अंसंधान संस्थान बंगलौर में, केंद्री सीतोष्ड बागवानी संस्थान सिनगर में, केंद्री सुस्क बागवानी संस्थान ये बीका नेर में है, औ काई बार कोश्चन आ चुका है केंदरी आलू अनसंधान संस्थान सिमला में है केंदरी कंदी फले अनसंधान संस्थान त्रिवेंदरम में केंदरी रोपन फसले अनसंधान संस्थान ये कासर गोड में है केंदरी क्रसी अनसंधान संस्थान ये पोर्ट ब्लेयर में है यानि पूर्वी छेतर के लिए भारती क्रसी अंसंधान परिशद मखाना केंसहीत यह कहां पर है पटना में है यानि बिहार में केंदरी सुस्क भूमी क्रसी अंसंधान संस्थान यह हैदराबाद में है राष्टी क्रसी अंसंधान प्रबंध अकादमी यह हैदराबाद में है राष्टी मांस अंसंधान संस्थान यह हैदराबाद में है केंदरी सुस्क छेत अंसंधान संस्थान जोधपूर में है राष् प्रोद्यों की अंसंदान कौलकाता में है केंद्री भकरी अंसंदान मकदूम में है केंद्री भैस अंसंदान हिसार राश्टी अस्व अनसंधान संस्थान हिसार हिसार कहां पर है हरियाडा में राश्टी पसु पोसर और काई संस्थान ये कहां पर है बैंगलूरू में है केंदरी पच्छी अनसंधान संस्थान पूछा जा चुका कई बार कहां पर है इज़त नगर बरेली में, भारती पसुचिकित्सा अंसंधान संस्थान इज़त नगर में है, यानि बरेली में, केंद्री समुद्री मत्सिकी अंसंधान संस्थान कोची में है, केंद्री मत्सिकी प्रुद्योकी संस्थान ये भी कोची में है, केंद्री खारा जल जीव पालन अंसंधान संस्थान चेन्नई में है केंदरी ताजा जल जीव पालन संस्थान भूनेश्वर राश्टी लीची अंसंधान संस्थान मुझफरपूर बिहार में गन्ना प्रजिनन संस्थान कोयमटूर में है राष्टी अंगूर अंसंधान केंद्र ये कहाँ पर है पुड़े में राष्टी केला अंसंधान केंद्र त्रिची में है राष्टी बीज मसाला अंसंधान केंद्र अजमेर राष्टी अनार अंसंधान केंद्र सोलापूर राश्टी मिथुन अंसंधान केंद्र मेरी फेमा नागालैंड में और राश्टी सुकर अंसंधान केंद्र गुहाटी असम में है अगला प्रस्थ देखते हैं टेट्राप्लेजिया ये क्या है तो ये तरह का ये जो है क्या होता है paralysis होता है लेकिन ये paralysis किस से संबंदे थे ये प्रस्मे पूछा गया है तो दोनों हाथों वा दोनों पैरों का पच्छा गया थे यानि paralysis आप बोथ hands और बोथ legs tetraplegia को quadriplegia भी कहा जाता है ये बीमारी या चोट के कारण होता है जिसमें दोनों हाथों और दोनों पैरों का पच्छा गात यानि paralysis हो जाता है इसके विप्रीत अगर कभी पैराप्लेजिया पूछ लिया जा तो पैराप्लेजिया ऐसी वस्ता है जिसमें पच्छा गात केवल दोनों पैरों का होता है अब एक करके जो है अब इससे सम्मनित और बीमारियां भी देखते हैं तो प्रा मस्तिस पच्छा गात या जिसको हम cerebral palsy के नाम से जानते हैं ये आपने सुना होगा बच्चों में जो है बहुत कामन होता है तो cerebralal का अर्थ क्या है मस्तिस के दोनों इस भी में बच्चों में पाय जाने वाली असमानिता से सम्मनित चिक्सा की चर्चा की थी जिसमें हाथ एवं पाउं की मानस्पिसियों में कड़ापन पाया जाता था ऐसे बच्चों को वस्तूओं को पकड़ने तथा चलने में कठनाई होती थी जिसे लंबे समय तक लिट में इसको भी बाट करते हैं मोनोप्लेजिया की तो इस रेडि के नतरगत आने वाले प्रमस्ती पच्छागात में व्यक्ति कोई एक हाथ या प्रभावित होता है हेमिपलेजिया इसमें एक ही तरफ के हाथ या पैर एक ही तरफ के प्रभावित हो सकते हैं डायपलेजिया में इसमें जादातर दोनों पैर प्रभावित होते हैं परन्तु कभी-कभी हाथ भी प्रभावित होता है फिर पैरापलेजिया इसके अंतरगत बेत्ती के दोनों पैर प्रभावित होते हैं कौाड्रीपलेजिया इसके अंतरगत दोनों हाथ और दोनों पैर अर्था सरीर का पूरा भाग प्रभावित रहता है अगला प्रस्द देखते हैं खाज संकला यानि फूर्ट चेन के संदर में परितंत्र यानि एकोसिस्टम में निमलिखित में से किस प्रकार के जीव जैव अब घटक जीव कहलाते हैं यानि क्या कहलाते हैं डीकंपोजर या जैवगर्ट कौन से जीव कहलाते हैं तो कवक और जीवानु यानि फंजाई और बैक्टीरिया दोनों ही जो है डीकंपोजर कहलाते हैं अब हम पूरा पारिष्ट की तंत्र और उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे तो सभी प्रकार के पारिष्ट की तंत्र यानी एको सिस्टम इर्ष्थिर्टा के लिए तीन आधार भूत प्रकार का पारिष्टपरिक पोशन ब्योहार आवश्यक होता है इन पारसपरिक पोसरण बिवार में उत्पादक जिसें प्रोड्यूसर कहते हैं उसके आद उभोगता और उसके बाद अब घटक यही पूरा फूट चेन मिलके बनाते हैं इनमें से डीकंपोजर्स या अबगटक वे परपोसी जीव हैं जो मृत कार्बनिक पदार्थों या अपरदों पर जीवित रहते हैं इन्हें मृतोब जीवी यानि सैप्रोफिटिक भी कहते हैं जैसे कवक और जीवाणू अताहा जो डीकंपोजर्स हैं वो ऐसे जीवी घटक हैं जो उत्पादक तथा उभोगता की मृत्यू के पस्चात उनके सरीर का अबगटन करते हैं तथा इन से निर्मिश साधारन पदार्थों दोर अपने भोजन से उर्जा प्राप्त करते हैं इस क्रिया के फलसुरूप जटिल कार्बनिक पदा तूटकर नाइट्रोजन, का कारबन, डायकसाइड, फासफोरस, कैलसियम वा लवण यानि सलर जो है पदार्थों में बदल जाते हैं आप गटक जीव के अंतरगत, मतोब जीवी, घटक तथा जिवानू आते हैं अब यहाँ पर हम पारिष्ट की तत्म को डिसकस करते हैं तो एको सिस्टम में खाद संकल जीवधारियों का हुआ कराम है जिसमें उर्जया का प्रवा एक दिसा में होता है, कोश्चन कई बार पूछा गया है कि एको सिस्टम में उर्जया का प्रवा किस प्रकार का होता है, तो आपका उत्तर क्या है, एक दिसी होता है, एक दिसा में होता है, मानो प्रात्मिक तथ जुत्यइक उबहुकताओं की स्रेडी में आता है, दोनों प्रकार से क्योंकि हम साक सब्जी भी खाते हैं, हर्वी वोरस भी खरते हैं और मानसाहारी भी होता है यानि कार्णी वोरस भी होता है। अब हम food chain के बारे में बात करते हैं तो जब उत्पादक का उपभोग प्रथम उपभोगता द्वारा फिर प्रथम उपभोगता का दुति उपभोगता के द्वारा एक करम में किया जाता है कि एक संकला के समान दचना बन जाती इसे ही खाद संकला या food chain कहते हैं किसी पारिष्ट की तंत में उत्पादक उत्भोगता ब्योस्था को पोशर तल लचना यानि ट्रॉफिक स्ट्रक्चर कहते हैं और पारिष्ट की तंत में उत्पादक तथा अगला सड़ी के उत्पादक के प्रतेक पोशन तल में या पोशन इस्तर या उर्जा इस्तर जिसको ट्राफिक लेविल या फूड लेविल करते हैं अब खाद स्रंकला के जो बिभिन घटक हैं तो सबसे पहले हम उत्पादक या प्रोड्यूसर की बात करते हैं यह कौन होते हैं हरे पौदे जो सूरी का प्रकास लेकर स्वयम अपना भोजन निर्मित करते हैं प्राफिक भोगता कौन होते हैं जो उत्पादक पर डिपेंड होते हैं यानि वो स्वयम प्रकास संसेशन के दोरह अपना भोजन नहीं बना सकते हैं इसलिए वो उत्पादकों पर सीधे तोर पर निर्भर होते हैं दुतियक उभोकता वो होते हैं जो प्रात्मिक उभोकताओं पर निर्भर करते हैं और ये मानसाहारी होते हैं इनकी खासियत है क्योंकि प्रात्मिक उभोकता जो भी होगा वो साकाहारी होगा और उसके उपर दुतियक भोगता के रूप में मानसा हारी जीव होते हैं मानसा हारी का अगला कटेगरी क्या है पोशड इस्तर चार यानि टॉपिक लेवल चार में इसमें मनुष को भी समलिट किया जाता है मनुष अपने पोशड के लिए उपरोगत तीनों पोशड इस्तरपन निर्भा रहता है मनुष पोणड पोधों से भी भोजन प्राप करता है साकाहारी जीवों से भी भोजन वा दूद मानसा हारी भोजन प्राप करता है अब एक उदारान देखते हैं जैसे कि घास का मैदान है तो ये क्या है? हरे पौधों यानि घास से मिलके बना होता है इसलिए क्या होता है? ये उत्पादक होता है उसके बाद प्राथमी को बोगता है टिड़ी, सेकेंडरी, मेड़क और तरसरी बाज होता है खाद संकला में प्रतेक इस्तर पर कड़ी अथवा जीव का पोसर इस्तर या उर्जा इस्तर कहते हैं इस संकला में एक किनारे पर हरे पौधे अठाद उत्पादक जिबकि दूसरे पर अब घटक होते हैं यानि एक साइड में सबसे सुरुवात होती है किस से हरे पौधों से और सबसे लाश्ट कौन से होते हैं डीकमपोजर्स होते हैं उसके बीच में प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी जो है कंजूमर्स आते हैं तो अब हम कई सारी प्रक्रती में खाज संकला है पान जाती है जिनमें तीन प्रमुक होती है तो तीन प्रमुक फूट चेन में पहला क्या है चारण आहार संकला या ग्रेजिंग फूट चेन ये आहार संकला हरे पौधों से प्रारम होती है और हरे पौधे सूर के प्रकास पर पत्य चुरूप से निर्भर होते हैं अतक क्लोरोफिल और सूर के प्रकास की पस्तिती में अपने भोजन का निर्मार स्वयम करते हैं इस प्रकरिया को प्रकास संसलेशन या फोटो सिंटेसिस के नाम से हम जानते हैं सामने तया अधिकांस पार्थितिक तंत्र में चारण संखला पाई जाती है इस रंखला में हरे पौदे जैसे घांस और इसके चरने वाले तथा मांसा हारी जीव आते हैं अगले टाइप की जो खाज संखला है वो कौन सी है पर जीवी आहार संखला जिसको डेट्रियस फूर्जापर निर्भर नहीं करती है इसमें मृत जैविक पदार्थ से सूच्म पदार्थ और अपरदी जीवों का क्रम पाया जाता है अगला प्रस्न जो लाश्ट कोश्चन है इस सिरीज का इसको देखते हैं अंतराश्टी खगोली संग यानि आई यूई से संबंध निवलिखित कतनों की जो है सक्तिता का हमको परिक्षण करना है कि इसमें से कौन से सही हैं और कौन से गलत हैं तो इस संग का मुख्याले कहां पर है फेरिस फ्रांस में ये कथन जो है बिलकुल सही है इस संग की स्थापना 28 जुलाई 1919 को बुरुसेल से यानि बेल्जियम में होई थी ये भी कथन सही है संग की आम सभा प्रतेक चार वर्स पर बुलाया जाती है ये कथन गलत है वर्स 2021 में इस संग की अगली आम सभा वियना आश्टिया में संपन होगी ये भी कथन बिलकुल गलत है तो इस तरह से एक और दो ही इसमें सही है विसके बारे में जो है और जानकारी रेखते हैं तो अंतराश्टी खगोली संगन IAU इसकी स्थापना 28 जुलाई 1919 को बुरुसेल्स वेल् इसका प्रमकुदेश क्या है अंतराश्टी सहयोग से खगोल विज्ञान का प्रुसाहन और विकास संग की सव महत्पूर परियोजनाओं में सामिल नवीन घटना मानों द्वारा चंद्रमा पर पहुँचने की पचासवी वर्स गाठ है जो 2019 में मनाई गई है संग की सभा की आम बैठकें प्रते एक तीन वर्स पर होती है संग की प्रथम बैठक 1922 में रोम यानि इतली में हुई थी संग की पूर्व यानि तीसमी बैठक जो है 2018 में वियना आश्ट्रिया में हुई थी यानि 2019 से पहले और संग की जो अगली बैठक होगी जिसको 31 बैठक कहेंगे 2021 मे बोसान दच्छन को दिया हम होगी तो यह सभी पॉइंट जो है यहाँ पर बहुत ही इंपोर्टेंट है तो दोस्तों इस तरह से जो है हमने जो हमारा मॉडल पेपर है उसको यहाँ पर समाप्त कर लिया है इसके बाद हम लोग जो है सलेबस वाइज जो है बी ई यो अधा की तैयारी इस चैनल पर करेंगे तो जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार धन्यवाद